हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज मैं शेयर करूँगी आप सभी के साथ में झटपट मज़ेदार फटाफट बनाने के लिए Aloo Matar Pulao रायते के साथ में, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। जब कुछ नहीं समझ में आए तो ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। इसको बनाने के लिए हमें एक पॉट लेनी है और उसमें हमें ऑयल डालना है। साथ ही मैं इसमें घी भी ऐड कर रही हूँ फ्रेंड्स। तो दो बड़े चम्मच मैंने घी और दो बड़े चम्मच तेल डाला है। अब इसमें मैं प्याज डाल रही हूँ। दो तीन मीडियम साइज़ की मैंने प्याज को स्लाइसेस में काट कर डाला है और प्याज को हमें हल्का सा फ्राई कर लेना है। जैसी प्याज हल्की सी गोल्डन ब्राउन होने लगेगी ना, इसी पॉइंट पे हमें इसमें कुछ खड़े मसाले भी ऐड करने हैं। तो पहले प्याज को थोड़ा ब्राउन कर लें, उसके बाद इसमें दो तेज़ पत्ता डालिए। साथ ही इसमें आपको पंद्रह बीस काजू लेने हैं, जावित्री का फूल, दालचीनी, बड़ी इलायची, हरी इलायची, लौंग और काली मिर्च और शाही ज़ीरा या सफ़ेद ज़ीरा जो भी है ले सकते हैं। और अब यहाँ पे ये सारे साबुत मसाले को जैसे जैसे प्याज भुनेगा ये सब भी क्रैकल होता जाएगा और इसकी जी खुशबू है ना इस तेल में आती जाएगी और बहुत अच्छा सा अरोमा आने लगेगा। तो इस पॉइंट पे जब प्याज गोल्डन ब्राउन होने लगी है तो आपको आलू ऐड करना है। मैंने यहाँ पे तीन चार आलू लिया है जो कि सीज़न के नए आलू हैं और आलू को मैंने डाइसेस में काट कर लिया है और सबसे पहले आलू ही डालना है क्योंकि इसे थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है गलने में। तो प्याज जैसे ही हल्की ब्राउन होती है आपको आलू डाल देना है, भून लेना है और इसमें अब एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डालना है। इसी पॉइंट पे डालना है जैसे आलू डाला है और डालकर दोनों को ही अच्छे से भून लेना है। अब जैसे जैसे ये भुनेगा फ्रेंड्स इसमें अच्छे से खुशबू आने लगेगी और प्लस आलू भी गलता जाएगा। तो अभी हमने कुछ मसाले नहीं डाले हैं, हल्का सा ये प्याज और अदरक लहसुन के साथ में भुन रहा है, कलर चेंज हो रहा है। तो अब मैं यहाँ पे कुछ सब्जियाँ ऐड करूँगी जिसमें मैंने मटर लिया हुआ है, एक कप मैंने मटर लिया हुआ है। साथ ही मैं इसमें छः सात हरी मिर्चें डाल रही हूँ, साबुत ही डाला है मैंने। अब इसमें दो टमाटर डालना है बारीक कटा हुआ। इसी के साथ इसमें आधे छोटे चम्मच हल्दी पाउडर डालना है। इसके साथ ही इसमें हमें थोड़ा सा मिर्ची पाउडर भी डालना है। भुना ज़ीरा डालिएगा, भुना हुआ और कुटा हुआ ज़ीरा आधे छोटे चम्मच और नमक डालिएगा टेस्ट के हिसाब से और डालकर इसे फिर से अच्छे से मिला लीजिए। बहुत ही झटपट आसान सी रेसिपी है फ्रेंड्स और बहुत जायकेदार, फ्लेवरफुल, खुशबूदार सा ये बनता है पुलाव और बहुत अच्छा लगता है खाने में। तो झटपट अगर कभी आपको कुछ समझ में नहीं आए तो आप ये आलू मटर टमाटर से बहुत ही बेहतरीन पुलाव बना सकते हैं। अभी जब ये मसाला भुन रहा तो इसमें हमें दो बड़े चम्मच दही भी शामिल करना है और दही डालकर हमें इसे अच्छे से भून लेना है। दही के इवेंचुअली मॉइस्चर निकलने लगे हैं तो अभी हमें इसी में इसे कुक कर लेना है। बेसिकली आलू को थोड़ा गलने का टाइम हमें देना होगा, इसीलिए मैंने मॉइस्चर की कमी की वजह से दही डाल दिया। अब टमाटर के साथ में दही भी अच्छे से पकेगा तो लिड लगा देनी है और लिड लगाकर हमें इसे पाँच से छः मिनट तक लो फ्लेम पे कुक कर लेना है, इससे आलू गल जाएगा। अब यहाँ पे देखें पाँच से छः मिनट हो चुके हैं, मैंने पानी एक्स्ट्रा नहीं डाला था, मॉइस्चर में गल गया है आलू और हल्का सा हाफ डन हो चुका होता है इस यहाँ तक। तो इस तरह से आपको भी अच्छे से इसकी भुनाई कर लेनी है और खुशबू बहुत मज़े की आ रही है यहाँ पे जब आलू भुन रहा है तो। तो इस पॉइंट पे हमें इसमें चावल ऐड करना है। मैंने यहाँ पे दो कप बासमती चावल लिया हुआ है, लंबे दाने का लिया हुआ है, लॉन्ग ग्रेन है ये, और इसको मैंने भिगो दिया था पंद्रह बीस मिनट पहले और ये सारा चावल मैंने यहाँ पे डाल दिया है और डाल कर मैं इसे थोड़ा भून लेती हूँ। बेसिकली ये जो भुने हुए मसाले हैं ना उसमें चावल का अच्छा फ्लेवर आ जाता है, इसलिए इसे थोड़ा भून लीजिएगा, ड्राई कर लीजिएगा। और अब इसमें गर्म पानी डालना है। तो पानी मैं यहाँ पे चावलों के हिसाब से दो का जस्ट डबल डालूँगी, यानी कि चार कप पानी यहाँ पे ऐड होगा। और आलू तो हमें थोड़ा सा गला ही चुके हैं पहले, इसलिए पानी बराबर आ जाएगा। और यहाँ पे चार कप पानी मैंने डाल दिया, डालकर बराबर से लेवल कर ले रही हूँ फ्रेंड्स। यहाँ पे देखें, चावल से पानी थोड़ा ऊपर उठा हुआ होना चाहिए, इससे क्या होगा, आलू भी गल जाएगा, मटर भी गल जाएगा, प्लस चावल भी अच्छे से कुक हो जाएगा। इस पॉइंट पे हमें इसमें ऊपर से थोड़ा सा खुशबूदार मसाला, जो कि हमारा होममेड गरम मसाला है, वो डालना है। आधे छोटे चम्मच इसकी रेसिपी मैंने डाली, आप एक बार देखिएगा। इसी के साथ चावलों के हिसाब से एक चम्मच या टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल रही हूँ, क्योंकि पहले भी हमने नमक डाला हुआ है। तो बस हिसाब से नमक डालिएगा और डालकर बराबर से इसे चला लीजिए। अब देखिए यहाँ पे चावल अच्छे से कुक होना शुरू हो गया है और पानी कम होता जा रहा है, बॉयल भी अच्छा सा आ गया है क्योंकि गर्म पानी डाला हमने। तो अभी यहाँ पे लिड लगा दीजिए और लिड लगाकर इसे स्टार्टिंग के तीन चार मिनट कुक होने दीजिए हाई फ्लेम पे। हाई फ्लेम पे चावल अच्छा सा बॉयल हो जाता है, स्पेस मिलता है इनको और ये खिलने लगते हैं। तो बस इसे एक बार हल्का सा स्टर कर देना है जिससे सभी तरफ स्पेस मिले और चावल बड़े मज़े से खिलकर उठ सके ऊपर। तो अभी यहाँ पे हल्का सा स्टर कर दे, बिल्कुल हल्के हाथों से चलाइएगा और फिर से इसके लिड लगाकर इसे अभी हमें मीडियम फ्लेम पे कुक करना है छः सात मिनट। तो लिड लगाकर छः सात मिनट तक कुक करने के बाद में कुछ इस तरह का हो जाता है ये। हल्के हल्के ना यहाँ पे सुराख सी हो जाती है और अब यहाँ पे इसे हमें लो फ्लेम पे दम पे कुक करना है, ये पहचान है। तो लिड लगा दें और इसके ऊपर कुछ हैवी रखकर इसको दम दे दें। और साथ ही मैं इसके साथ खाने के लिए ना रायता बना रही हूँ, जो कि बहुत ही ज़्यादा मज़े का और यूनिक रायता है। इसके लिए हमें दही चाहिए होगी, जो कि मैंने एक कप ली है और दही को हमें फेंट लेना है, बीट कर लेना है। अब इसमें हमें खीरा या ककड़ी डालनी है, जो कि मैंने ग्रेट कर कर लिया, कद्दूकस कर कर। इसी के साथ इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल रही हूँ मैं और डालकर इसे अच्छे से मिलाकर मिक्स कर दूँगी। यहाँ पे बहुत ही कम चीज़ों के साथ में ये रायता बनता है और इस पुलाव के साथ में तो बेस्ट जाता है। अभी इसमें भुना कुटा ज़ीरा पाउडर डालना है, थोड़ी सी मिर्ची पाउडर डालनी है, थोड़ा सा नमक डालना है और साथ ही इसको चटपटा फ्लेवरफुल बनाने के लिए चाट मसाला आधे छोटे चम्मच और काला नमक ज़रूर डालिएगा। डालकर इसे अच्छे से मिला दीजिएगा और इस रायते को ना आप थोड़ा चिल्ड कर लें। वैसे भी अब तो सर्दियाँ शुरू हो गई हैं तो अपने ऊपर डिपेंड करता है, अगर आपको फिर भी थोड़ा चिल्ड अच्छा लगता है तो खा सकते हैं, नहीं तो ऐसे भी ये पुलाव के साथ में बहुत अच्छी जाती है। ये इंस्टेंट रायता बनकर तैयार है फ्रेंड्स, एक बार इसको बनाकर देखिएगा इस तरह से कद्दूकस किए हुए खीरे का बहुत अच्छा रायता बनता है। साथ ही दम हो चुका है हमारा चावल और बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, मज़ेदार झटपट हमारा Aloo Matar Pulao बनकर तैयार हो गया। और देख सकते हैं चावल का एक एक दाना बिल्कुल खिला खिला नज़र आ रहा है और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। ये देखें बिल्कुल दम को खो गया है ये, तो ये सर्व करने को तैयार है। यहाँ पे बस झटपट आप इसे गर्मा गर्म सर्व करें फ्रेंड्स, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मज़े की लगती है। अगर आप चिकन करी या मटन करी वगैरह डिश के साथ में भी चाहें तो इसे सर्व कर सकते हैं, बहुत उम्दा लगेगी। तो गर्मा गर्म ये Aloo Matar Pulao को आप बस रायते के साथ में सर्व करें, इंजॉय करें फुल फैमिली। कैसी बनी मुझे ज़रूर बताइएगा, ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को। इसी तरह से परफेक्ट पुलाव आपका भी बनेगा। जब आपको कुछ कभी कुछ समझ नहीं आए तो इंस्टेंट झटपट Aloo Matar Pulao ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स, बहुत अच्छी बनती है।
इसी तरह की और भी रेसिपीज़ मेरे चैनल पर डली हुई है फ्रेंड्स, अगर आपको वेजिटेबल पुलाव की रेसिपी चाहिए तो वो भी मेरे चैनल पर मैंने डाली हुई है, जाकर देखिएगा, चैनल विजिट कीजिएगा, वहाँ पे कुछ अच्छा नहीं आपको ज़रूर मिलेगा, जो कि उम्मीद है आपको बहुत पसंद आएगा। साथ ही मैंने special combination recipe, brunch recipe, lunch dinner की स्पेशल कॉम्बिनेशन रेसिपी वैसे भी डाली है, तो अगर आपने नहीं देखी है तो जाकर देखें, चैनल विजिट करें, आपको कुछ अच्छा नया ज़रूर मिलेगा और आपको बहुत पसंद आएगा। लाइक कीजिएगा, ट्राई कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। इसी तरह की दिलचस्प धमाकेदार रेसिपी लेकर मैं फिर हाजिर तो होती रहूँगी। उसके लिए प्लीज़ अपना प्यार सपोर्ट हमारे साथ बनाए रखिएगा। रेसिपी को लाइक कीजिएगा, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। फिर मिलती हूँ मैं नेक्स्ट टाइम एक नई धमाकेदार ज़बरदस्त रेसिपी लेकर। तब तक अपना और अपनी फैमिली का रखें बहुत सारा ख्याल, दुआ में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.